आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ keeps stopping problem को आप कैसे सॉल्व करेंगे। गाइस अगर आपके फ़ोन में भी keeps stopping problem आ रही है, मतलब किसी एप्लीकेशन को आप ओपन कर रहे हो और गाइस बार बार एप्लीकेशन क्रैश हो रही है और इस तरह से keeps stopping की प्रॉब्लम आ रही है आपके सामने, तो किस तरह से इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले गाइस अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लीजिए और साथ में इस बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस अगर आपके सामने भी बार बार यही प्रॉब्लम आ रही है keeps stopping problem, तो इसे कैसे सॉल्व करना है, चाहे वो कोई भी एप्लीकेशन हो, सेटिंग हो, व्हाट्सअप हो, ट्विटर हो, इंस्टाग्राम हो, कोई भी हो, किसी भी एप्लीकेशन में अगर ऐसी प्रॉब्लम आ रही है, ऐसा एरर आ रहा है, तो कैसे सॉल्व करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, अपने फोन में सेटिंग्स को ओपन करना होगा। सेटिंग्स जैसे ही ओपन करेंगे उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और नीचे की साइड में आने के बाद एक ऑप्शन आपको मिलेगा ऐप मैनेजमेंट, यहाँ पर इसकी जगह लिखा होगा ऐप्स, ठीक है। कोई भी इसमें से जो भी ऑप्शन आपके फोन में हो उसके ऊपर आप क्लिक कीजिए। उसके बाद सबसे ऊपर की साइड में टॉप पे देखेंगे ऐप लिस्ट का ऑप्शन होगा, यहाँ पर इसकी जगह लिखा होगा ऐप मैनेजर, ठीक है। किसी भी ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक कर लीजिए दोनों में से। उसके बाद यहाँ पर आपके फोन में जितनी भी एप्लीकेशन रहेगी सारी ओपन हो जाएगी। तो अब गाइस क्या करना होगा, नीचे की साइड में आना है थोड़ा और यहाँ पर एक ऑप्शन शो हो रहा होगा गूगल प्ले सर्विस, ठीक है। तो आपको क्या करना होगा, गूगल प्ले सर्विस के ऊपर क्लिक करना होगा और उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन शो हो रहा होगा स्टोरेज यूजर्स, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए और यहाँ से सबसे पहले क्लियर कैच कर लीजिए और उसके बाद मैनेज स्पेस वाला ऑप्शन होगा, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए और उसके बाद सबसे लास्ट में होगा क्लियर ऑल डेटा, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए और उसके बाद डिलीट ऑल डेटा पे क्लिक करके सारा डेटा यहाँ से जो आप क्लियर कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ से बैक आ जाइए। बैक आने के बाद एक और भी सेटिंग्स है, बहुत सारे लोगों के अंदर Settings Keeps Stopping Problem आती है, तो आपको क्या करना होगा, नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर एक ऑप्शन होता है सेटिंग्स वाला, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए और सेम प्रोसेस करनी है इसके अंदर भी। मैं आपको बता देता हूँ करना क्या होगा, स्टोरेज यूजेस और यहाँ पर सिर्फ आपको क्लियर कैच करना है, ठीक है। क्लियर कैच कर लीजिए और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब गाइस आप यूज करके देख लीजिए, आपके फोन में वो प्रॉब्लम नहीं आएगी। और गाइस अगर फिर भी आपके फोन में किसी एप्लीकेशन के अंदर आ रही है तो आपको क्या करना होगा, आपको जाना होगा प्ले स्टोर के अंदर और प्ले स्टोर में आएंगे, उसके बाद किसी भी एप्लीकेशन के अंदर ये प्रॉब्लम आ रही है, सिंपली उस एप्लीकेशन को यहाँ पर आप सर्च कर लीजिए। जैसे यहाँ पर इंस्टाग्राम के अंदर आ रही है तो आपको क्या करना होगा, इंस्टाग्राम यहाँ पर आपको सर्च करना है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पर इंस्टाग्राम सर्च करता हूँ। आपको जिस भी एप्लीकेशन के अंदर प्रॉब्लम आ रही है आप सर्च कीजिए और सर्च करने के बाद उस एप्लीकेशन को यहाँ पर ओपन कीजिए और यहाँ पर अपडेट अगर उसका आया हुआ है तो सिंपली उसे अपडेट कर लीजिए, ठीक है। अपडेट करने के बाद आपकी प्रॉब्लम जो सॉल्व हो जाएगी। तो इस तरह से गाइज आप अपने फ़ोन में ऐप्स में keeps stopping problem को सॉल्व कर सकते हैं।